So hello everybody, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब लोग ठीक ठाक होंगे। सो, आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, मैंने मेरे पास ना कुछ सूट के पीसेस बचे हुए थे। सूट सिलने के बाद जो पीसेस बच जाते हैं तो उनमें से मैंने कुछ ड्रेसेस क्रिएट की हैं। सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ इस वीडियो को।
आप लोग
भी अगर आपने कुछ भी ड्रेसेस सिलवाते हैं तो ज़रूर टेलर के पास एक बार ज़रूर पूछिएगा कि उसमें से कुछ कपड़ा तो नहीं बचा है। जैसे कि अगर आप कोई सूट सिलवा रहे हैं उसमें से आपके पास वन मीटर तक कोई कपड़ा बच जाता है तो आप उससे अच्छे से अच्छे खासे ब्लाउज़ रेडी करवा सकते हैं या अपने बेबीज़ के लिए कुछ बनवा सकते हैं।
मैं भी आपके
साथ कुछ ऐसी ड्रेसेस शेयर करने वाली हूँ जो मैंने सूट के बचे हुए febric में से बनाए।
पास बचा हुआ देख सकते हैं सूट में से, और ये भी सूट के पीस में से एक बचे हुए पीसेस है मेरे पास ये। तो ऐसे ही पीसेस से मैंने कुछ ड्रेसेस बनाई हैं। देख सकते हैं ये इतने अच्छे ब्यूटीफुल से पीसेस जो हैं वो बच जाते हैं। तो इनमें कुछ थोड़ा सा क्रिएटिव करके आप बहुत अच्छे अच्छे से डिज़ाइनर ड्रेसेस को बना सकते हैं। ये देखिए अभी मैं बनाऊंगी इन सारी चीज़ों से, तो आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। ये देखिए पीस, तो अभी ये सिर्फ कटा हुआ है, kurti कट किया हुआ है इसका, इसको बनाना अभी बाकी है। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ और ड्रेसेस जो मैंने बनाई हैं कट पीसेस में से।
फर्स्ट मैं dress आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये साटन का एक मेरा प्लाजो है। इस प्लाजो बनाया था तो उसमें से febric जो है मेरे पास बच गया था, काफ़ी अच्छा खासा febric मेरे पास बच गया था। और सूट मेरा इसका febric का नहीं था, वो नेट का febric का था। तो उसको हमने कुछ उसमें से भी थोड़ा थोड़ा डिज़ाइन हमारे पास बच गया था, febric कटिंग में जो बच जाते हैं। इन दोनों को मिक्स एंड मैच करके मैंने एक dress बनाया है, मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये है वो dress, आप देख सकते हैं इस तरह का मैंने इस डांगरी को बनाया था। इस febric से मैंने ये एक डांगरी dress बनाया था बेबी के लिए। तो आप देख सकते हैं ये, ये सूट का febric है। सूट के febric में जो सूट में नीचे साइड में लेस होती है वो ये कटिंग में आ गया था, और ये भी सूट का febric जो है ये बच गया था। तो इससे मैंने यहाँ पे एक पॉकेट बनाई है अलग से बनाने के बाद। ये देखिए इसको इस तरह से लुक में बनाया है, और बीच में मैंने यहाँ पे इलास्टिक दी है, ये देखिए। और यहाँ पे एक पॉकेट दी है, और जो भी सूट का febric बच गया था छोटा-छोटा डिज़ाइन के लिए मैंने यहाँ पे इसको इस पर स्टिच कर दिया, और यहाँ पे इस तरह से पाइपिंग दे दी येलो वाले साइड से। सूट जो है वो डबल सेट में था, पिंक और येलो।
सेकंड साइड में भी इसी तरह से मैंने यहाँ पे पॉकेट बनाई है। ये देखिए पॉकेट जो है अलग से मैंने फिर से ऊपर साइड में अटैच किए है। साइड में आप देखेंगे कि इस तरह से ये इसका आ रहा है नीचे, ठीक। यहाँ पे पाइपिंग मैंने दी है, बट जो febric मेरे पास इतने इतने पीसेस में ये बचे हुए थे, ये साइड से कट करने के बाद सूट में से ये ये ये, तो इन सबको जोड़ने के बाद मैंने इस लंबी सी पट्टी बनाई और उसके बाद नीचे साइड में बनाया, क्योंकि नीचे साइड वैसे भी ये बहुत छोटा हो जा रहा था, इतना febric नहीं था कि नीचे साइड को लेंथ बढ़ाने के लिए भी मैंने इस तरह से यहाँ पे सबको जोड़ के मैंने इस तरह से बनाया है यहाँ पे। एंड सेम नेक्स्ट वाले में भी ऐसी है, ये देखिए इन दोनों को इस तरह से जोड़ के, यहाँ पे इस तरह का febric नहीं था तो यहाँ पे मैंने दूसरा वाला जोड़ के फिर बना दिया। थोड़े से यहाँ पे बटन की डिटेलिंग कर दी है तो इससे और ज़्यादा ब्यूटीफुल से dress बन रहा था। यहाँ से एक बटन निकल चुका है अभी भी, ये इस तरह के बटन लगा दिए थे, ये देखिए बहुत ही सुंदर ये बन गया था। सेकंड वाला जो dress है वो ये है, ये भी एक सूट का febric था, उसमें से बचा हुआ था, कॉटन का सूट था, उसमें से बचा हुआ febric है, तो उससे मैंने ये इस तरह के एक ब्यूटीफुल सी frock बनाई है। तो frock का जो यूनिक वाला पार्ट है वो है इसका योक वाला पार्ट। इसमें मैंने जो इसका योक वाला पार्ट है सेम पहले पूरा कट कर लिया, दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ा के, ताकि फिर हम जो यह है ना इसके जो आर्म होल नेक का सेंटर है वहाँ से मैंने इसको कट किया, इधर साइड भी, इधर साइड भी और बैक साइड, दोनों साइड, मतलब एक बार में ही चारों कट हो जाते हैं फोर फोल्ड करने के बाद। यहाँ से मैंने इस तरह से कट किया और कट करने के बाद फिर मैंने जो भी febric बचा हुआ था उस febric से पहले फ्रिल्स बना ली, ये इस तरह की फ्रिल्स बना ली, ठीक। और उसके बाद फिर मैंने इस साइड वाले में जो हमारा सेंटर पार्ट बढ़ जाता है उसमें अटैच किया और उसके बाद फिर इधर वाला पार्ट जो है ये वाला इसके ऊपर रखते हुए स्टिच किया, तो ये इस तरह से फ्रिल वाली जो है ना frock बन गई। ये देखिए पूरी इसी दोनों साइड में इस तरह जैसे इधर किया वैसे सेम यहाँ भी किया। और इसका नेक जो है मैंने गोल रखा है और बैक साइड में भी ज़्यादा febric नहीं होने की वजह से सिर्फ आधे तक ही फ्रिल्स आई हैं, ये यहाँ तक, यहाँ तक फ्रिल्स नहीं आई हैं, बट फिर भी ये बहुत ब्यूटीफुल सा dress बन गया है। तो थोड़ा सा यूनिक देने के लिए मैंने इसके बीच से सेंटर से कट किया और उसके बाद इसमें फ्रिल सेट कर दी, तो ये बहुत अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे मैंने एक हुक दिया है जिससे कि इजी हो हमको वेयर करने के लिए, इस तरह से स्टिचिंग कर दी। और लूज़ एंड टाइट करने के लिए यहाँ पे मैंने इसमें frock में डोरी दे दी। यहाँ पे भी हमने थोड़ा सा गैदर देते हुए frock को कंप्लीट किया है। तो ये बहुत ब्यूटीफुल सी frock की तरह भी यूज़ कर सकते हैं एंड top की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा सा ये top बन के तैयार हो।
है ये ये मेरे पास था एक ब्लाउज़ का पीस जिसमें इस तरह का सीक्वेंस वर्क हो रखा था पूरा। तो उसमें से छोटा सा पीस बच गया था। ये भी ब्लाउज पीस में से बचा हुआ था और ये भी एक ब्लाउज पीस में से बचा हुआ था। तो मैंने इन तीनों, पहले तो सीक्वेंस पीस को रखा और जो ये वेलवेट का febric है ना, इसको रखा, दोनों को जॉइंट कर लिया। इससे मैंने एक पोटली बैग बनाई है। आप देख सकते हैं इस तरह के पोटली बैग जो है काफ़ी ट्रेंड में भी चल रहे हैं आजकल। ये देखिए, और अंदर साइड से भी मैंने एक ही चमकीला वाला मेरे पास febric था ब्लाउज पीस का, वो लगा दिया। एक हाथ से खोल नहीं पा रही हूँ क्योंकि एक हाथ से फ़ोन। तो ये देखिए, मैंने इसमें इस तरह से कुछ रखा भी हुआ है। तो मैंने इसमें इस तरह से इयरिंग और ये चूड़ी वूड़ी रखी हुई है। तो ये बहुत अच्छा सा पोटली बैग भी बन जाता है। छोटे छोटे febric से हम जुगाड़ू चीज़ें, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप बस इतना ही दिखा रही हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा और इतनी लॉन्ग वीडियो आप लोग देखोगे नहीं, तो और चीज़ें मैं दिखाऊंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो till then take care, bye bye.